पिछले वीडियो में हमने डीएनए की स्ट्रक्चर को स्टडी किया था, जिसमें हमने देखा कि डीएनए दो हेलिकली ट्विस्टेड स्ट्रैंड्स का बना हुआ होता है तथा ये दोनों स्ट्रैंड्स आपस में स्टेप्स के द्वारा जुड़े रहते हैं। प्रत्येक स्ट्रैंड डीऑक्सीराइबोज शुगर मॉलिक्यूल तथा फॉस्फेट मॉलिक्यूल के एकांतर रूप से लगने से बनता है और प्रत्येक स्टेप एक डबल रिंग प्यूरिन तथा एक single ring pyrimidine nitrogenous base का बना हुआ होता है। ये प्यूरिन्स और पिरिमिडीन्स डीऑक्सीराइबोज शुगर से जुड़े रहते हैं। दोनों स्ट्रैंड्स में राइट हैंडेड कोइलिंग पाई जाती है और प्रत्येक स्ट्रैंड में एक टर्न 34 एंगस्ट्रॉम लॉन्ग होती है और प्रत्येक टर्न में 10 बेस पेयर पाए जाते हैं और रोटेशन पर बेस पेयर 36 डिग्री होता है और हेलिकल डायमीटर 20 एंगस्ट्रॉम होता है। यह डीएनए बी डीएनए कहलाता है, जो डीएनए की बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंट फॉर्म है, जो अधिकतर लिविंग सिस्टम में पाई जाती है। इस Helix टाइप्स के अलावा भी डीएनए की अल्टरनेटिव फॉर्म्स भी पाई जाती है। इस प्रकार डीएनए Helix Polymorphism शो करता है और डीएनए पॉलीमॉर्फिक होता है। आज हम डीएनए Helix की अल्टरनेटिव फॉर्म्स और जेड डीएनए व बी डीएनए में समानता और इनमें डिफरेंसेज को स्टडी करेंगे। डीएनए की अल्टरनेटिव फॉर्म्स को हम इस टेबल के द्वारा स्टडी करेंगे, जिसमें हम helix type, condition, base pair per turn, rotation per base pair, helical sense और हेलिकल डायमीटर को स्टडी करेंगे। रोटेशन पर बेस पेयर निकालने के लिए 360 डिग्री को प्रत्येक टर्न में जितने बेस पेयर पाए जाते हैं उससे डिवाइड कर देते हैं।
फर्स्ट Helix टाइप है ए, इसके लिए कंडीशन है seventy five percent relative humidity, sodium, potassium और कैल्शियम आयन की प्रेजेंस। इसकी प्रत्येक टर्न में 11 बेस पेयर पाए जाते हैं, इसलिए रोटेशन पर बेस पेयर 32.7 डिग्री होता है। इसमें हेलिकल सेंस राइट हैंडेड होता है और हेलिकल डायमीटर 23 एंगस्ट्रॉम पाया जाता है। Helix टाइप बी जो बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंट फॉर्म है, इसके लिए कंडीशन है 92% रिलेटिव ह्यूमिडिटी। इसकी Helix की प्रत्येक टर्न में 10 बेस पेयर पाए जाते हैं, इसलिए रोटेशन पर बेस पेयर 36 डिग्री होता है। इसमें हेलिकल सेंस राइट हैंडेड होता है और हेलिकल डायमीटर 20 एंगस्ट्रॉम पाया जाता है। Helix टाइप सी, इसके लिए कंडीशन है 66% रिलेटिव ह्यूमिडिटी और लिथियम आयन की प्रेजेंस। इसकी प्रत्येक टर्न में 9.33 बेस पेयर पाए जाते हैं, इसलिए रोटेशन पर बेस पेयर 38.6 डिग्री होता है। इसमें भी हेलिकल सेंस राइट हैंडेड होता है और हेलिकल डायमीटर 19 एंगस्ट्रॉम पाया जाता है। Helix टाइप जेड या जेड डीएनए, इसके लिए कंडीशन है वेरी लाइट साल्ट कंसंट्रेशन। इसकी प्रत्येक टर्न में 12 बेस पेयर पाए जाते हैं, इसलिए पर बेस पेयर रोटेशन 30 डिग्री होता है। इसमें हेलिकल सेंस लेफ्ट हैंडेड होता है और हेलिकल डायमीटर 18 एंगस्ट्रॉम पाया जाता है। इन चारों Helix टाइप में केवल जेड डीएनए में ही लेफ्ट हैंडेड हेलिकल सेंस होता है। अब हम जेड डीएनए और बी डीएनए में सिमिलरिटीज को स्टडी करेंगे। दोनों में फर्स्ट सिमिलरिटी यह है कि दोनों डबल हेलिकल होते हैं। दोनों डीएनए में डबल Helix के दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड एंटी पैरेलल पाए जाते हैं। दोनों में नाइट्रोजनस बेस में सेम पेयरिंग पाई जाती है।
ग्वानिन साइटोसिन के साथ तीन हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा और एडिनिन थाइमिन के साथ दो हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा कनेक्टेड रहता है। जेड डीएनए और बी डीएनए में बहुत से डिफरेंसेस पाए जाते हैं, जिनको हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। फर्स्ट, जेड डीएनए में लेफ्ट हैंडेड हेलिकल सेंस होता है, जबकि बी डीएनए में राइट हैंडेड हेलिकल सेंस पाया जाता है। जेड डीएनए में sugar phosphate backbone zig zag होती है, इसलिए इसे जेड डीएनए कहते हैं, जबकि बी डीएनए में शुगर फॉस्फेट बैकबोन रेगुलर होती है। थर्ड, जेड डीएनए में एडजेसेंट शुगर मॉलिक्यूल्स की अपोजिट ओरिएंटेशन होती है, जबकि बी डीएनए में इनकी सेम ओरिएंटेशन होती है। इस कारण जेड डीएनए में रिपीटिंग यूनिट डाइन्यूक्लियोटाइड होती है, जबकि बी डीएनए में रिपीटिंग यूनिट मोनोन्यूक्लियोटाइड होती है। फोर्थ, जेड डीएनए में एक कंप्लीट Helix में 12 बेस पेयर या 6 रिपीटिंग डाइन्यूक्लियोटाइड यूनिट्स होती है, जबकि बी डीएनए में एक कंप्लीट Helix में 10 बेस पेयर्स या 10 रिपीटिंग मोनोन्यूक्लियोटाइड यूनिट्स होती है। जेड डीएनए में 6 रिपीटिंग यूनिट होने का कारण यह है कि इसमें एडजेसेंट शुगर मॉलिक्यूल की अपोजिट ओरिएंटेशन होती है और बी डीएनए में 10 रिपीटिंग यूनिट्स होने का कारण यह है कि इसमें एडजेसेंट शुगर मॉलिक्यूल की सेम ओरिएंटेशन होती है, इसलिए बी डीएनए में रिपीटिंग यूनिट मोनोन्यूक्लियोटाइड होती है और जेड डीएनए में रिपीटिंग यूनिट डाइन्यूक्लियोटाइड पाई जाती है। जेड डीएनए में प्रत्येक रिपीटिंग यूनिट का एंगल ऑफ रोटेशन 60 डिग्री, जबकि बी डीएनए में प्रत्येक रिपीटिंग यूनिट का एंगल ऑफ़ रोटेशन 36 डिग्री होता है। जेड डीएनए में हेलिक्स की एक कंप्लीट टर्न 45 एंगस्ट्रॉम लॉन्ग होती है, जबकि बी डीएनए में यह 34 एंगस्ट्रॉम लॉन्ग होती है। जेड डीएनए का डायामीटर 18 एंगस्ट्रॉम, जबकि बी डीएनए का डायामीटर 20 एंगस्ट्रॉम पाया जाता है।